नमस्कार, Chanakya IAS Academy के एमसीक्यू सीरीज से संबंधित इस वीडियो में आपका स्वागत है। चलिए वीडियो की हम शुरुआत करते हैं इस प्रश्न से। पहला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी संसदीय समिति संसद के समक्ष प्रस्तुत किसी विशेष विधेयक की जांच करने या किसी सरकारी गतिविधि में वित्तीय अनियमितताओं के मामलों की जांच के उद्देश्य से जांच करने के लिए जिम्मेदार है? विकल्प हैं ए पूछताछ के लिए समितियां, बी जांच और नियंत्रण के लिए समितियां, सी संयुक्त संसदीय समितियां और डी वित्तीय समितियां। आइए देखते हैं कि इसका सही जवाब क्या है। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी। तो व्याख्या करने से पूर्व यहां यह जानना जरूरी है कि आखिर यह खबर में है क्यों। तो खबर में रहने का कारण है अदानी का मामला। जैसा कि हमें पता है कि हिंडनबर्ग रिसर्च के द्वारा जो अदानी के कॉर्पोरेट फ्रॉड को सामने लाया गया है, और यहां पर हम यूं कहें कि तथाकथित कॉर्पोरेट फ्रॉड को जो सामने लाया गया है उसकी जांच कराने के लिए विपक्ष लगातार सरकार पर यह दबाव बना रही है कि इसकी जांच के लिए सरकार एक ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी का गठन करे। तो उसी के संदर्भ में हम यहां पर ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी की बात कर रहे हैं। तो अगर हम बात करें ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी या संयुक्त संसदीय समिति की, तो यह एक तदर्थ निकाय समिति होती है। तदर्थ निकाय का क्या अर्थ है? तदर्थ निकाय का अर्थ यहाँ पर यह है कि इस संयुक्त संसदीय समिति का जो गठन किया जाएगा वह एक निश्चित समय के लिए किया जाता है और जो इसका उद्देश्य है वह विशिष्ट मुद्दों को संबोधित करने के लिए होता है। साथ ही साथ जब जेपीसी को स्थापित किया जाता है या उसका जब गठन किया जाता है तो इसकी जो प्रक्रिया है उसके अंतर्गत एक सदन में इसके गठन से संबंधित प्रस्ताव को पारित किया जाता है और दूसरे सदन के द्वारा उसे समर्थन दिया जाता है या उससे वह समर्थित होता है। उसके अलावा अगर हम समिति के सदस्यों की बात करें तो यह संसद के द्वारा तय किया जाता है कि उसमें कितने सदस्य होंगे। साथ ही साथ जो संयुक्त संसदीय समिति या संक्षेप में जेपीसी की अगर हम बात करते हैं, जो मामले उसे दिए गए हैं उसके संबंध में मौखिक या लिखित रूप से एविडेंस या साक्ष्य को एकत्र करने या उससे संबंधित जो दस्तावेज है उसको मांगने के लिए वह अधिकृत है। साथ ही साथ अब सरकार पर यह निर्भर करता है कि वह किसी दस्तावेज को रोक सकती है, मतलब वह उसे नहीं देगी, लेकिन उसके लिए एक आधार है। आधार यह है कि सरकार जेपीसी के समक्ष किसी भी ऐसे दस्तावेज या साक्ष्य को देने से मना कर सकती है जो राज्य की सुरक्षा या हित के लिए प्रतिकूल माना जाता है। और मान लें कि इस साक्ष्य से संबंधित अगर कोई विवाद होता है तो फिर उस पर जो अंतिम निर्णय होता है वह निर्णय अध्यक्ष का होता है। मतलब जो भी साक्ष्य प्रस्तुत किए जाते हैं उसके संबंध में अगर विवाद होता है तो फिर उस पर निर्णय किसका होगा? उस पर निर्णय होगा अध्यक्ष का। तो इस प्रकार हमने क्या देखा कि इस प्रश्न का सही जवाब क्या है? इसका सही जवाब है ऑप्शन सी। अब हम बढ़ते हैं दूसरे प्रश्न की ओर।
दूसरा प्रश्न हमारे सामने है कि अनुच्छेद 243 आर के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। दो कथन है कि नगर पालिका के सभी सदस्य सीधे नगर पालिका क्षेत्र के लोगों द्वारा चुने जाएंगे। दूसरा कथन कि नगर पालिका प्रशासन में विशेष ज्ञान और अनुभव रखने वाले व्यक्तियों के विशेष प्रतिनिधित्व को नगर पालिका की बैठकों में मतदान का अधिकार है। तो उपरोक्त कथनों में से कौन सा से सही है? विकल्प है, विकल्प ए केवल पहला, विकल्प बी केवल दूसरा, विकल्प सी कोई नहीं, विकल्प डी ऊपर के सभी। आइए देखते हैं इसका सही जवाब क्या है। तो इसका सही जवाब है ए। इसके अनुसार अगर हम इसकी व्याख्या करें तो व्याख्या करने से पूर्व हम यहां जानते हैं कि आखिर यह बात हम क्यों कर रहे हैं। हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि जैसा कि हमें पता है कि दिल्ली में जो स्थानीय निकाय के चुनाव हुए, उस स्थानीय निकाय के चुनाव के बाद मेयर का चुना जाना अभी बाकी है और मेयर के चुने जाने की जो प्रक्रिया है उस पर गतिरोध चल रहा है आम आदमी पार्टी और बीजेपी के बीच में, और यह जो गतिरोध है उससे संबंधित जो मामला है वो चला गया सुप्रीम कोर्ट के पास और सुप्रीम कोर्ट ने उसी के संबंध में निर्णय दिए हैं। इसीलिए हम इस आर्टिकल 243 आर की यहां पर चर्चा कर रहे हैं। तो जो हमने देखा पहला कथन कि नगरपालिका के सभी सदस्यों को सीधे नगरपालिका क्षेत्र के लोगों के द्वारा चुना जाएगा, वह सही है। वहीं सुप्रीम कोर्ट ने जो हाल में निर्णय दिया है, वह सुप्रीम कोर्ट ने यह बात कही है कि दिल्ली नगर निगम के मनोनीत सदस्य महापौर चुनाव में मतदान नहीं कर सकते हैं। भारत के मुख्य न्यायाधीश जो धनंजय वाई चंद्रचूड़ हैं, उनकी अध्यक्षता वाली पीठ ने यह बात कही है कि अगर हम अनुच्छेद 243 आर को देखें, उसे इंटरप्रेट करें, उसे हम पढ़ें, तो वहां पर यह बात दिखती है कि नगर पालिका प्रशासन में विशेष ज्ञान या अनुभव वाले व्यक्तियों के नामांकन के लिए उसे प्रदान जरूर करता है, लेकिन उन्हें नगर पालिका की बैठकों में मतदान करने से रोकता है। तो इस प्रकार यह जो प्रश्न है, इस प्रश्न का सही जवाब क्या है? इस प्रश्न का सही जवाब है केवल पहला, मतलब यह कथन। बढ़ते हैं अपने हम अगले प्रश्न की ओर, जो हमारा तीसरा प्रश्न है। तीसरा प्रश्न जो आपकी स्क्रीन पर है वह यह है कि उपभोक्ता मूल्य सूचकांक यानी कि कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स डेटा को कौन जारी करता है? चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए सांख्यिकी और कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय, ऑप्शन बी वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय, ऑप्शन सी वित्त मंत्रालय, ऑप्शन डी उपयुक्त में से कोई नहीं। आइए देखते हैं कि इसका सही जवाब क्या है। अगर हम इसके सही जवाब की बात करें तो इसका सही जवाब है ए कि राष्ट्रीय सांख्यिकी मंत्रालय के सांख्यिकी और कार्यान्वयन कार्यान्वयन मंत्रालय के मूल्य सांख्यिकी प्रभाग मासिक आधार पर ग्रामीण, शहरी और संयुक्त क्षेत्रों के लिए अलग अलग उपभोक्ता मूल्य सूचकांक का संकलन इन्होंने शुरू किया है, मतलब ये इसका संकलन करते हैं। अब यहां पर यह है कि हम इस खबर को क्यों पढ़ रहे हैं, इसलिए क्योंकि सीपीआई से संबंधित जो डेटा है, जो आंकड़े हैं, वह हाल ही में जारी किए गए और उस आंकड़ों की अगर हम बात करें तो हम यहां पर देख रहे हैं कि जो हेडलाइन खुदरा मुद्रास्फीति, मतलब ये कि कंज्यूमर प्राइस जो इंडेक्स है वह जनवरी 2023 में कितने पर रही? छह दशमलव पांच दो प्रतिशत रही, जो दिसंबर के पांच दशमलव सात दो प्रतिशत से ज्यादा है। और छह दशमलव पांच दो प्रतिशत यहाँ इसलिए यह उल्लेखनीय है क्योंकि हमें यह पता है कि आरबीआई के द्वारा जो मुद्रास्फीति की एक बैंड होती है वह है दो से छह प्रतिशत के बीच में, और जनवरी महीने में जो मुद्रास्फीति की दर है वह इस बैंड से बाहर जा रही है, मतलब छह दशमलव पांच दो प्रतिशत से जा रही है। वहीं जो लेटेस्ट डेटा प्राप्त हुए हैं सीपीआई से, उसमें एक महत्वपूर्ण बात यह है कि रूरल मतलब अगर ग्रामीण इन्फ्लेशन की हम बात करें तो वह अर्बन मतलब शहरी जो मुद्रा स्फीति है उससे हमें ज्यादा दिख रही है। देखें, अगर आप यहां देख रहे हैं तो हमें क्या दिखने को मिल रहा है, जो जनवरी महीने में हमें दिख रहा है वो कितना 6.85 परसेंट, जो दिसंबर महीने के 6.05 परसेंट से ज्यादा है। किसका? रूरल इन्फ्लेशन की अगर हम बात करते हैं। वहीं अगर हम जनवरी महीने की बात करें तो जनवरी में कितना था रूरल इन्फ्लेशन? 5.4 परसेंट, जबकि जनवरी महीने में यही आंकड़ा कितना है? 6%। तो इसका मतलब है कि ग्रामीण क्षेत्र में मुद्रास्फीति वो ज्यादा दिख रही है शहरी क्षेत्र में। और कुल मिलाकर अगर हम देखें तो मुद्रास्फीति आरबीआई के 4% प्लस माइनस दो प्रतिशत के ऊपरी सीमा से ज्यादा पहुंच चुकी है। इसका मतलब है कि इसका सही जवाब क्या हो गया? इसका सही जवाब है ए, सांख्यिकी और कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय। बढ़ते अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है कि भू विरासत स्थल और भू अवशेष संरक्षण और रखरखाव विधेयक 2022 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला कथन, यह विधेयक भूवैज्ञानिक महत्व के क्षेत्रों की सुरक्षा और संरक्षण की सारी शक्ति भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण को हस्तांतरित करता है। दूसरा कथन, इसमें आदिवासी समुदायों के वर्चस्व वाले क्षेत्रों के लिए विशेष तंत्र लागू है। उपरोक्त कथनों में से कौन सा से सही नहीं है? तो ऑप्शन ए केवल पहला, ऑप्शन बी केवल दूसरा, ऑप्शन सी कोई नहीं, ऑप्शन डी ऊपर के सभी। इसका सही जवाब अगर हम देखें तो इसका सही जवाब है बी। अब हम बढ़ते हैं इसकी व्याख्या की ओर कि भू विरासत स्थल और भू अवशेष संरक्षण और रखरखाव विधेयक 2022 को पहली बार संरक्षण और रखरखाव करने के लिए तैयार किया गया है। यहां पहले हम देखते हैं कि भू विरासत स्थल क्या होते हैं और फिर हम देखेंगे कि भू अवशेष क्या होते हैं। भू विरासत स्थल वे स्थल होते हैं जो दुर्लभ और अद्वितीय भूवैज्ञानिक एवं भू आकृतिक विज्ञान संबंधी महत्व के होते हैं, जिनका भू आकृति विज्ञान, खनिज विज्ञान, पेट्रोलॉजिकल मतलब शैल विद्या संबंधी और पेलियंटोलॉजिकल पुरापाषाणकालीन और स्ट्रेटिग्राफिक महत्व के होते हैं। और वहीं अगर भू अवशेष की हम बात करें तो वे अवशेष या सामग्री हैं जो भूवैज्ञानिक महत्व या राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय महत्व के हैं, जैसे कि विभिन्न खनिज या उल्कापिंड आदि। अब यहां पर यह जानना जरूरी है कि भू विरासत स्थल और भू अवशेष संरक्षण और रखरखाव विधेयक 2022 इसे तैयार किसने किया है? इसे तैयार किया है खनन मंत्रालय ने, मतलब मिनिस्ट्री ऑफ माइंस ने। और इसके अंतर्गत इससे संबंधित भू विरासत स्थल और भू अवशेष संरक्षण और रखरखाव से संबंधित जो पूरी शक्ति दी गई वो शक्ति किसको दी गई है? जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया को दी गई है। और जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने भारत के 32 जो ऐसे स्थल हैं जिसको जियो हेरिटेज साइट या नेशनल जियोलॉजिकल मॉन्यूमेंट्स के रूप में उसकी घोषणा की है और उसके संरक्षण और रख रखाव की बात की है। यहाँ यह बात उल्लेखनीय है कि भारत जो यूनेस्को का convention on protection of world cultural and natural heritage है उसका हस्ताक्षरकर्ता देश है। साथ ही साथ इस बिल में यह बात भी कही गई है कि वैसे स्थल जो जियो हेरिटेज साइट्स या जियो रेलिक्स होंगे वहां पर किसी भी प्रकार के कंस्ट्रक्शन, रिपेयर और रिनोवेशन की मनाही होगी। वहीं अंत में हम बात करते हैं कि आदिवासी आबादी के पूर्व आबादी वाले क्षेत्रों को भारत के संविधान की अनुसूची 5 के तहत अनुसूचित क्षेत्रों के रूप में नामित किया गया है और उन्हें विशेष शासन तंत्र के तहत संचालित किया जाता है। इसलिए अगर हम बात ये करते हैं कि इस प्रश्न का जवाब क्या है तो इसका जवाब है बी, मतलब ये कि कौन सा सही नहीं है, तो ऑप्शन बी सही नहीं है, मतलब कथन दूसरा सही नहीं है। बढ़ते हैं अपने पांचवें और अंतिम प्रश्न की ओर। तो पांचवा और अंतिम प्रश्न यह है कि किस देश में सबसे अधिक लिथियम का भंडार है? ऑप्शन है A Chile, B Australia, C Bolivia और डी चीन। देखते हैं इसका सही जवाब क्या है। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी। अगर हम इस ग्राफ को देखें तो इस ग्राफ से स्पष्ट है कि सबसे ज्यादा लिथियम का भंडार कहाँ है? बोलीविया में, उसके बाद अर्जेंटीना, फिर यूएसए, फिर चिली। और भारत की अगर हम बात करें तो भारत का जो स्थान है वह कितना है? सातवां है। अब यहां यह उल्लेखनीय है कि आखिर हम लिथियम भंडार की चर्चा क्यों कर रहे हैं। वह इसलिए क्योंकि भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण को जम्मू कश्मीर के रियासी जिले के सलाल हेमना इलाके में 59 लाख टन लिथियम संसाधन मिला और अभी तक भारत लिथियम के लिए पूरी तरह से दूसरे देश पर निर्भर है। अभी इसके 50% भंडार तीन दक्षिणी अमेरिकी देश, वो देश कौन-कौन से हैं? वो देश हैं अर्जेंटीना, बोलीविया और चिली पे हैं। लेकिन दुनिया का आधा प्रोडक्शन कौन कर रहा है? दुनिया का आधा प्रोडक्शन अगर कर रहा है वो कर रहा है ऑस्ट्रेलिया। तो इस प्रकार अगर हम इस सवाल के जवाब की बात करें तो इस सवाल का जवाब क्या है? इसका जवाब है सी। इस प्रकार हमने इस वीडियो में कुल 5 प्रश्नों पर चर्चा की। इसके साथ इस वीडियो को ही विराम देते हैं। फिर मिलते हैं नए MCQs के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.